अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में बनाने जा रहे हैं हम ये Crystal clear pouch, जिसको आप मल्टीपर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसको आप यूज़ कर सकते हैं मेकअप डालने के लिए, ज्वेलरी डालने के लिए और स्टेशनरी वगैरह डालने के लिए। तो चलें बनाना शुरू करते हैं। मटेरियल्स के लिए ले लिया है plastic sheet, scissors, scale, pen, plastic thread, needle, zippers, measuring tape और ये प्लास्टिक पाइपिंग, ये बैग्स वगैरह में यूज़ होती है, आपने अक्सर देखा होगा। सबसे पहले हमने एट नाइन बाई फोर का एक रेक्टेंगल ले लिया शीट का, उसको हमने उसकी एजेस को राउंड कर लिया है कुछ इस तरह से। इसके बाद मैंने नीडल और थ्रेड की हेल्प से पाइपिंग को इसकी फोर साइड्स पे स्टिच कर लिया है। आप इसको स्टिचिंग मशीन से भी स्टिच कर सकते हैं, बट मैं नीडल और थ्रेड की हेल्प से हैंड स्टिच ही दे रही हूँ। और एंड पे एक छोटा सा प्लास्टिक का एक्स्ट्रा पीस लेके पाइपिंग को जो है वो अच्छे से सील कर दिए, एक्सेस को काट लिए। अब हम लोग लेंगे टू बाई फोर्टीन के दो रेक्टेंगल्स और इनको जिपर्स की दोनों साइड पे स्टिच कर देंगे बिल्कुल इस तरह से। ये मैं मशीन के साथ स्टिच कर रही हूँ। एक्सेस को कट कर लेंगे। अब इसकी विड्थ को मेज़र करेंगे जो कि है थ्री पॉइंट फाइव, तो हमने दो पीसेस ले लिए हैं three point five by eight inches के और इनको ऐसे दोनों साइड्स पे स्टिच कर दिए। अब इस ज़िप का मिडल लेके इसको एक रेक्टेंगल के साथ स्टिच कर दिए। अब दूसरी साइड से हम इसको स्टिच कर लेंगे। ये एंड से थोड़ा सा मैंने इसको रहने दिया है क्योंकि जब हम दूसरी दूसरी साइड अटैच कर लेंगे उसके बाद जब मिडल की सिलाई लगाएंगे तो हमारे लिए आसानी होगी। और दूसरी साइड अटैच करने से पहले ज़िप आपने लाजमी खोल लेनी है। अब लास्ट स्टिच लगाएंगे बिल्कुल इस तरह से।
साइड से जो थोड़ा थोड़ा पीस हमने छोड़ा था अब उसको भी स्टिच कर लेना है और पाउच को पलट लेना है। और ये ब्यूटीफुल सा पाउच रेडी हो गया। होपफुली आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। So don't forget to like, share, comment and subscribe. Thanks for watching.